हेलो दोस्तों, चलिए हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। Indian air force में बहुत सारी वैकेंसीज आई है आपकी, बहुत सारी वैकेंसीज है, जैसे Ldc के पोस्ट के लिए है, mts पोस्ट के लिए, hindi typist के लिए, कुक के लिए है, स्टाफ मेस के लिए है, सुपरिटेंडेंट के लिए, इस सभी पोस्ट के लिए आपकी वैकेंसीज है। टोटल आपकी जो वैकेंसीज है वो 197 है, इतनी वैकेंसीज है। और देखिए डेट ऑफ जो एडवर्टीजमेंट है वो सात का है, कितना है, सात आठ दो हज़ार इक्कीस है। तो ये हम डेट ऑफ एडवर्टीजमेंट क्यों बता रहे हैं, क्योंकि डेट ऑफ एडवर्टीजमेंट से ही आपका जो लास्ट डेट है फॉर्म रिसिप्ट ऑफ एप्लीकेशन, जहां आप देखिए सबसे पहले तो जान लीजिए कि ये जो फॉर्म है वो ऑनलाइन नहीं होती है, ऑनलाइन आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं, इसको ऑफलाइन भरा जाएगा और आपको पोस्ट के थ्रू आपको जिस कमांड में आप नॉर्थन कमांड, ईस्टर्न कमांड, जिस कमांड में आप फॉर्म भरते हैं वहाँ पर आपको पोस्ट के थ्रू इस फॉर्म को भेजना होगा। किसके थ्रू? पोस्ट के थ्रू। वो फॉर्म फॉर्म इसमें है वो मैं दे दूंगा, वहाँ से आप निकलवा लीजिएगा। सो लास्ट डेट, हाँ देखिए यहाँ पर देख लीजिए, ये ऑनलाइन तो नहीं होता है, ये ऑफलाइन ही होगा आपको। और लास्ट डेट ऑफ जो फॉर्म रिसिप्ट है वो क्या है, thirty day, within thirty day, thirty day के अंदर ही जो डेट ऑफ एडवर्टीजमेंट है, डेट ऑफ एडवर्टीजमेंट कितना है, सात है, तो सात के विदिन थर्टी डे ही, जैसे सात से स्टार्ट हुआ तो हमको कितना छः तक, छः जीरो नौ तक हमको फॉर्म को वहाँ पर रिसिप्ट हो जाना चाहिए जहाँ पर हम भेजें। अगर इससे ज़्यादा टाइम लगेगा तो आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा, वो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, वहाँ पर फॉर्म रिसिप्ट ही नहीं किया जाएगा अगर इससे ज़्यादा टाइम लेते हैं, तीस दिन से ज़्यादा टाइम लेते हैं तो। मिनिमम एज आपको क्या खोज रहा है, मिनिमम एज आपका अठारह है, मैक्सिमम मैक्सिमम एज आपका पच्चीस है। और ओबीसी और एससी एसटी का आपका रिलैक्सेशन भी मिलेगा, वो अलग बात है। सो चलिए हम लोग नोटिफिकेशन में देख लेते हैं क्या-क्या चीज़ बताया हुआ, पूरी डिटेल में इसको हम समझा देंगे, आप फॉर्म भर सकते हैं। सो चलिए यहाँ पर देख लीजिए नोटिफिकेशन आ गया है। नोटिफिकेशन में देख लीजिए यहाँ पर आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, देखिए यहाँ पर पोस्ट है, टोटल vacancy है और कैटेगरीज वाइज में आपको vacancy दिया गया है। आपको पोस्टल एड्रेस है, देख लीजिए पोस्टल एड्रेस यहाँ पर है, पोस्टल एड्रेस है, ये पोस्ट है, जैसे इस पोस्ट में और टोटल वैकेंसीज ओबीसी वगैरह आपका जो भी है। तो देखिए यहाँ पर नागपुर है, तो नागपुर के में है जो ये, अगर आप नागपुर में भरते हैं तो नागपुर में आपको देखिए कुक और mts का है और लॉन्ड्री मैन का है। एक तीन चीज तीन चीज़ का आपका vacancy है। कहाँ पे? यहाँ पर एयरफोर्स एयरफोर्स नागपुर वाला जो कमांड है उसमें, जिसमें यूआर का है, ओबीसी का इसमें है नहीं है, सिर्फ यूआर का है। तो आप इसके हिसाब से भर सकते हैं, ठीक। मान लिया आपको नागपुर नहीं भरना है, कानपुर में है, तो देख लीजिए कानपुर में आप vacancy के अनुसार आप फॉर्म भर सकते हैं कि आपको कहाँ पर चाहिए और कैटेगरी वाइज भी चाहिए। मान लीजिए कोई ओबीसी है तो ठीक है, आपको mts भरना है। देखिए यहाँ पर है, कानपुर में है एयरफोर्स का जो, यहाँ पर देखिए थर्ड नंबर में, थर्ड नंबर में देख लीजिए यहाँ पर है, थर्ड नंबर में mts का है इसमें। तो जनरल में चार है, ओबीसी में एक है। देखिए ओबीसी में एक है यहाँ पर, तो आप यहाँ पर भरना चाहते हैं mts के तो आप यहाँ पर भर सकते हैं। तो वो आप देख लीजिए पोस्ट के अनुसार आप कहाँ भरना। देखिए सुपरिटेंडेंट का है, carpenter का है, पेंटर का है। आप जिस मतलब कमांड में, कानपुर में, चंडीगढ़ में, जहाँ भरना चाहते हैं आप सभी जगह भर सकते हैं। एक फॉर्म से ज़्यादा भी भर सकते हैं आप, अलग-अलग जो कमांड है वहाँ पर आप फॉर्म भरकर वहाँ पर पोस्ट वाइज भेज सकते हैं, ठीक। देखिए Ldc का भी है, बहुत सारा पोस्ट है यहाँ पर, Ldc है, mts है, लॉन्ड्री मैन है। तो आपको देख लीजिए टोटल कितने कमांड है, टोटल अट्ठारह है, अट्ठारह। और ईस्टर्न कमांड में भी देख लीजिए, ईस्टर्न कमांड में भी आपका ईस्टर्न कमांड यहाँ पर है, आप देख लीजिए ईस्टर्न कमांड में उसमें अट्ठारह था। ईस्टर्न कमांड में देख लीजिए कितने हैं, इसमें भी लगभग आठ है। अब साउथर्न वेस्टर्न कमांड में देख लीजिए कितने हैं, सभी में आप कहीं भी भर सकते हैं और पोस्ट वाइज के अनुसार आप इसको भेज सकते हैं। अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं एज रिलैक्सेशन। तो आपको पता हो, पता ही होगा कि ओबीसी को मिलता है तीन साल के, पाँच साल को, एससी एसटी को। अब चलिए हम लोग देख लेते हैं क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन हम देख लेते हैं। हाँ, ये तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है।
एजुकेशन क्वालिफिकेशन सबसे महत्वपूर्ण है। देखिए सुपरिटेंडेंट स्टोर के लिए हमको क्या चाहिए, एसेंशियल है ग्रेजुएट आप हो, कोई भी विषय से आप ग्रेजुएट है। डिजायरेबल, देखिए डिजायरेबल हमको एसेंशियल ही चाहिए, लेकिन अगर डिजायरेबल में अगर एक्सपीरियंस है handling store and keeping account तो भी अच्छा है। Ldc में देख लीजिए, Ldc में क्या चाहिए हमको, ट्वेल्थ पास चाहिए इंटरमीडिएट, और टाइपिंग स्पीड चाहिए हमको इंग्लिश में पैंतीस, पैंतीस का हमको टाइपिंग स्पीड चाहिए और हिंदी में तीस का चाहिए। स्टोर कीपर के लिए हमको ट्वेल्थ पास करना होगा और एक्सपीरियंस चाहिए हैंडलिंग में, handling of store and keep account store. Cook के लिए देखिए, कुक के लिए क्या है, कुक के लिए है आपका मैट्रिक, मैट्रिक पास होना चाहिए और विथ सर्टिफिकेट ज़रूर होना चाहिए या डिप्लोमा इन कैटरिंग, और एक साल का क्या चाहिए, एक्सपीरियंस चाहिए। तो कुक में आपको सर्टिफिकेट या डिप्लोमा इन कैटरिंग चाहिए और एक साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए। पेंटर में है, पेंटर में भी आपको सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक, पेंटर में भी सर्टिफिकेट आपको चाहिए। carpenter में भी आपको टेंथ पास होना है, साथ साथ आपके साथ उसके साथ आपको उसमें क्या सर्टिफिकेट चाहिए carpenter का। कॉपर स्मिथ ये सभी फीटर में सभी में आपको टेंथ पास और सॉरी टेंथ पास होना चाहिए और साथ में जो भी पोस्ट है जैसे फीटर है, मैकेनिक है, ये सभी में आपको एक सर्टिफिकेट चाहिए। लॉन्ड्री मैन में सभी में, और एक साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए। Mts में देखिए, अब mts की बात कर लेते हैं। mts में आपको सिर्फ ट्वेल्थ मैट्रिक पास होना चाहिए, ठीक, और one year experience as a watchman, वो तो डिपेंड करता है कि किस पोस्ट के लिए आप भर रहे हैं। हिंदी, hindi typist हम देख लेते हैं। Hindi typist, Hindi typist में आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए और hindi typist में देख लीजिए सिर्फ हिंदी में टाइपिंग नहीं है, बहुत, बहुत सारे लोग यहाँ पर कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन देखिए टाइपिंग स्पीड ऑफ पैंतीस इन इंग्लिश या हिंदी तो दोनों दिया हुआ है। तो hindi typist मतलब ये नहीं है कि सिर्फ हिंदी में ही वो टाइपिस्ट करेगा, मतलब हिंदी में ही टाइपिंग उसका होगा, नहीं, ये गलत है। अब चलिए हम देख लेते हैं mode of selection. Mode of selection कैसे होगा इसका, मोड ऑफ सिलेक्शन देख लेते हैं जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है। देखिए आपका जो एप्लीकेशन है वो स्क्रूटनाइज किया जाएगा, चेक किया जाएगा एज लिमिट के अनुसार, मिनिमम, मिनिमम क्वालिफिकेशन के अनुसार और डॉक्यूमेंट और सर्टिफिकेट के अनुसार।
उसके बाद आपका आप वो कैसे चेक करेगा, आपको ये सभी चीज़ आप जब फॉर्म फिलअप कर रहे होंगे पोस्ट के थ्रू, ठीक ना, भेजना है तो उसमें आप सभी जैसे यहाँ पर क्वालिफाई डॉक्यूमेंट वगैरह आपको देना होगा। जैसे ट्वेल्थ में Ldc के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो उसके लिए ट्वेल्थ का जो भी सर्टिफिकेट है, मार्कशीट वगैरह आपको सेल्फ स्टेट कर, सेल्फ स्टेट स्टेट करके आपको देना होगा। देखिए यहाँ और यहाँ पर क्या है, ये सभी चीज़ आपको वहाँ पर जांची जाएगी। अगर सभी चीज़ सही होगा तभी आपका एडमिट कार्ड वहाँ से भेजा जाएगा। Call letter for written test के लिए तभी भेजा जाएगा कॉल लेटर आपको, और कॉल लेटर बाय पोस्ट ही आएंगे। और eligible candidate will be required to appear written test. Written test will be based on minimum education qualification. देखिए Ldc के लिए, एल डी सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पर Ldc के लिए। Ldc के लिए जनरल इंटेलिजेंस, इंग्लिश लैंग्वेज और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड और जनरल एसएससी का जैसे है जो चार सब्जेक्ट होते हैं, इसमें भी चार सब्जेक्ट हैं। एसएससी का जो Ldc होता है तो सेम ही है, मतलब आपका जो क्या बोलते हैं सिलेबस सेम ही है। देखो स्टेनोग्राफर के लिए यहाँ पर भी देख लीजिए, स्टेनोग्राफर के लिए general intelligence, reasoning, general awareness, English और कंप्रहेंशन। तो इसमें मैथ नहीं है। mts और जितने भी है बाट सहायक, लॉन्ड्री मैन, mess staff, ये सभी के लिए देख लीजिए रीजनिंग है, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड है और क्या है जनरल इंग्लिश है और जनरल अवेयरनेस है, सभी चीज़ें हैं। और for other trade, for all other trade and post, तो उसके लिए है रीजनिंग, न्यूमेरिकल, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस, और ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे। और देखिए candidate will be short will be short listed, देखिए may be district ten ten times, जितना vacancy है vacancy के टेन टाइम्स क्या शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे कैंडिडेट। उसके बाद उसको बुलाया जाएगा किसके लिए, स्किल टेस्ट के लिए, फिजिकल और प्रैक्टिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। और hundred percent weightage will be given to the written test. Written test का जो वेटेज है हंड्रेड परसेंट दिया जाएगा। और जो स्किल टेस्ट वगैरह है जैसे टाइपिंग वगैरह, ये सिर्फ आपका जो क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन मतलब सिर्फ आप उसको उसमें आपको क्वालिफाई करना है, ठीक ना। इसके आधार पर मेरिट लिस्ट नहीं बनेगा, इसमें आपको सिर्फ क्या पास करना होता है।
क्वालिफाइंग इन नेचर होता है, पास करना होता है। आपका जो मेरिट लिस्ट बनेगा वो रिटन एग्ज़ाम पर ही मेरिट लिस्ट बनेगा। और जब आप शॉर्ट लिस्ट हो जाएंगे स्किल टेस्ट वगैरह में, मेरिट में नाम आ जाएगा। उसके बाद आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट, ओरिजिनल सर्टिफिकेट वगैरह आपको लाना होगा। देख लीजिए last date, the last date of receipt application thirty day before the date of advertisement. इसके बारे में पहले ही बात कर चुके हैं कि देखिए डेट ऑफ एडवर्टीजमेंट के तीस दिन पहले ही फॉर्म वहाँ पर पहुँच जाना चाहिए बाय पोस्ट। आप कैसे भरेंगे, how to apply, ये सभी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हम कैसे भरेंगे फॉर्म। तो कैसे भरेंगे यहाँ पर पूरी तरह अच्छी तरह से बताया गया है। देखिए eligible candidate can apply any above forces, कोई भी आप एयरफोर्स स्टेशन में भर सकते हैं अपने चॉइस से और आपका क्वालिफिकेशन के अनुसार आप भरिए। आप ट्वेल्थ पास है तो Ldc भर सकते हैं। अगर आपको ट्रेड में आईटीआई में फिटर वगैरह है तो उसमें भी ट्रेड से रिलेटेड बहुत सारे जो वैकेंसीज है, पोस्ट है, उसमें आप भर सकते हैं। थ्रू the हाँ, एक और सबसे इम्पोर्टेंट बात, हाँ देख लिया एप्लीकेशन फॉर्मेट गिवन। देखिए एप्लीकेशन फॉर्मेट गिवन है, application as per the format given under typed in English और Hindi, duly supported with the document to reach the concern air force. जो आप जहाँ पर भेजेंगे उस थ्रू आप ऑर्डिनरी, जो ऑर्डिनरी पोस्ट के थ्रू आप भेज सकते हैं। देखिए यहाँ पर रजिस्टर्ड पोस्ट और स्पीड पोस्ट और कुरियर के द्वारा अगर आप एप्लीकेशन भेजेंगे तो वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। क्या किया जाएगा? रिजेक्ट कर दिया जाएगा अगर स्पीड पोस्ट वगैरह से भेजते हैं तो। आपको क्या करना होगा, आपको जो जनरल पोस्ट ऑर्डिनरी पोस्ट होता है उसको, उसके थ्रू आपको एयरफोर्स स्टेशन में भेजना है। आप जिस एयरफोर्स स्टेशन के लिए आप भर रहे हैं उस, उसमें। और देखिए जितने भी डॉक्यूमेंट हैं आपको इन सपोर्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन और टेक्निकल, टेक्निकल क्वालिफिकेशन, ये सभी ओबीसी अगर आपका सर्टिफिकेट वगैरह अगर ओबीसी है या एससी एसटी है तो ये सभी आपका सभी का फोटो कॉपी कर कर देखिए यहाँ पर इतना डॉक्यूमेंट दिया हुआ है।
ये सभी सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, मीन्स सभी पे आपका सिग्नेचर होना का चाहिए। सिग्नेचर करके और फॉर्म फिलअप, फॉर्म यहाँ पर हम दिखा देते हैं। सबसे पहले ये होगा, देखिए ये एप्लीकेशन है, आपको यहाँ से भरना होगा। ये एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट, इसको आप प्रिंट, इसको आप निकलवा सकते हैं जाकर साइबर कैफ़े से, यहाँ पर प्रिंट आउट करवा सकते हैं, प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। देखिए यहाँ पर सेल्फ फोटोग्राफ लगाना है, ये फॉर्म आपको फिलअप करना है। और ये फॉर्म के साथ आपको, ये फॉर्म के साथ आपको क्या-क्या लाना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। अगर ट्वेल्थ है तो आपको ट्वेल्थ का मार्कशीट वगैरह चाहिए, ओबीसी है तो ओबीसी का जो कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह है वो सभी आपको सेल्फ अटेस्टेड कर कर आपको जनरल ऑर्डिनरी पोस्ट के थ्रू भेजना है, स्पीड पोस्ट के थ्रू नहीं भेजना है। चलिए यहाँ पर, हाँ यहाँ पर आगे हम देख लीजिए, हाँ इन केस अपॉइंटमेंट ऑफ, हाँ देख लीजिए, in case appointment of OBC candidate against the reserve quota their caste should be under OBC. हाँ तो आपको सेंट्रल ओबीसी का ओची चाहिए, क्या बोलते हैं, कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह आप वहाँ पर भेज सकते हैं। ओबीसी सर्टिफिकेट होता है, आप वो फोटोकॉपी कराकर सेल्फ अटेस्टेड कराकर आप भेजिएगा। देखिए एक सर्विस मैन के लिए है, in case ex service man if self attested photo of discharge book is submitted along with the application. ये सभी चीज़ें हैं जो एप्लीकेशन के साथ सेल्फ अटेस्टेड, सेल्फ अटेस्टेड कर कर आपको भेजना होगा। और जो application fully duly typed in English या और हिंदी में आपको भरना है, क्या हिंदी और इंग्लिश में, विथ रिसेंट, रिसेंट का फोटोग्राफ पासपोर्ट साइज होना चाहिए और सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। Any other supporting document, self कोई भी अदर डॉक्यूमेंट है वो सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए। Self address envelope with stamp, हाँ सेल्फ एड्रेस होना चाहिए, एड्रेस देना होगा। और जो स्टाम्प है वो विथ स्टाम्प दस रुपया का स्टाम्प आता है, वो, वो आपको पेस्ट करना होगा। कितने का? दस रुपया का। आप ये याद रखिएगा, आपका जो स्टैम्प है वो दस रुपया का, उस पर इन्वेलप पे सेल्फ एड्रेस लिख कर इन्वेलप पे दस रुपया का आ, क्या स्टैम्प आपको पेस्ट करना होगा, चिपकाना होगा, ठीक।
और जो आपका एड्रेस है, address should be typed in, या तो इंग्लिश में लिखिए या हिंदी में लिखिए। Separate application for each post should be forward. हाँ, सेपरेट आप अप्लीकेशन भर सकते हैं। आप दो तीन चार अप्लीकेशन आप अलग अलग क्या अलग अलग पोस्ट के लिए आप आराम से भर सकते हैं। Applicate applicant mention clearly on the envelope, आपको जो इन्वेलप है उस पर आपको क्लियरली मेंशन करना होगा। क्या एप्लीकेशन लिखना होगा, एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट, अगर post of LDC and category OBC, मान लिया अगर आप ओबीसी के हैं, अगेंस्ट एडवर्टीजमेंट नंबर, तो ये, ये आपको लिखना होगा, इन्वेलप पर लिखना होगा। कहाँ? इन्वेलप पर लिखना होगा क्लियरली, ऊपर में आप लिख दीजिएगा। और टू पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपको चाहिए, यहाँ पर देख लीजिए, two passport size photograph. General instruction है, ये सभी चीज़ ऐसे भी हम बता चुके हैं, तो इसका कोई ज़रूरी है नहीं, क्योंकि आप यहाँ पर देखिए वही चीज़ लिखा हुआ है, एप्लीकेशन रिसीव्ड पीरियड डेट, मतलब जो डेट ऑफ एडवर्टीजमेंट के बाद थर्टी डे से ज़्यादा टाइम लेते हैं तो वो आपका जो एप्लीकेशन है रिजेक्ट कर दिया जाएगा, वही चीज़ लिखा हुआ है वहाँ पर। चलिए यहाँ पर आप फॉर्म ए निकाल लीजिएगा, इस फॉर्म को आप प्रिंट आउट करवा लीजिएगा और फॉर्म को भर दीजिएगा। और उसके बाद एक इन्वेलप लाइएगा, उस पर दस कितना दस रुपया का ना था, हाँ दस रुपया का स्टाम्प उस पर आपको चिपकाना होगा। और जिस पोस्ट के लिए आप भर रहे हैं उसमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, Ldc के लिए भर रहे हैं तो ट्वेल्थ का आपको मार्कशीट भरना होगा, जो ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट है वो देना होगा, साथ में फ़ोटो देना होगा सेल्फ अटेस्टेड करके। अगर ओबीसी कैटेगरी में भर रहे हैं या एससी एसटी कैटेगरी में भर रहे हैं तो उसका कास्ट सर्टिफिकेट, ओबीसी सर्टिफिकेट आपको भेजना होगा। ओरिजिनल मत भेजिएगा, जो फोटोकॉपी आप करवा कर सेल्फ अटेस्टेड कर कर आपको भेजना होगा। हाँ, और एक और बात लास्ट में बता दे रहे हैं, आप स्पीड पोस्ट से मत भेजिएगा। बहुत सारे बच्चे इसमें गलती करेंगे, स्पीड पोस्ट से भेज देंगे। जी नहीं, आपको ऑर्डिनरी पोस्ट से ही भेजना पड़ेगा। सो इसीलिए आप ज़्यादा वेट मत कीजिएगा, जल्दी ही भर दीजिए भर दीजिए, क्योंकि वहाँ पर पहुँचने में भी टाइम लगेगा, क्योंकि आपको स्पीड स्पीड पोस्ट से आपको तो भेजना नहीं है। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर कोई और प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स, कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं।
कि यहाँ पर अगर कोई बात समझ में नहीं आया हो तो चलिए कमेंट सेक्शन में आप लिखिए, हम देखेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए। धन्यवाद।